आज एक अद्भुत दृश्य आपको दिखा रहे हैं। देखिए गाय अपना दूध कैसे खुद ही पी रही है। वैसे कोई भी गाय कोई अपना दूध खुद नहीं पीती है, लेकिन ये गाय देखिए अपने बछड़ा को छोड़कर खुद ही सारा दूध कैसे पी रही है। वैसे कहा जाता है कलयुग के अंत की यह एक निशानी है। शास्त्रों में कहते हैं कलयुग के अंत की कई बातें बताए हुए हैं। कहते हैं कलयुग के अंत में, अंत कैसे समझे? जब नारी बाल बनाएंगे और जब कन्या अपना वर खुद ढूंढेंगे, गाय जब अपना दूध खुद पिएंगे, अर्थात ये भी कलयुग के अंत की एक निशानी है। वैसे कहा जाता है गाय को माता कहा जाता है। कोई भी माँ अपना दूध खुद नहीं पीती है, दूध वो बच्चे के लिए ही होता है। वैसे दूध भी स्तन में तब आता है जब बच्चा पैदा होता है, उससे पहले कोई स्तन में दूध नहीं होता है। तो ये दूध बनते ही हैं बच्चे के लिए। ऐसे माँ के स्तन में भी दूध तब आता है जब बच्चा पैदा होता है। और ये गाय ऐसे दूध पी रही हैं, देखिए, इससे ही आप समझ सकते हैं ये कलयुग अंत की निशानी देखने को मिल रही है। ऐसे अगर सभी गाय ऐसे दूध पीना शुरू करें, आप समझ सकते हैं दूध कैसे मिलेगा, कहाँ से मिलेगा। लेकिन कोई भी गाय अपना दूध खुद नहीं पीती हैं, लेकिन मुश्किल ही कोई कोई गाय ऐसे होते हैं जो ऐसे आप ये देख रहे हैं।
इसलिए वीडियो को अपने साथियों को शेयर कर दीजिए, वो भी इन दृश्य को देखें।